नमस्कार दोस्तों, मध्य प्रदेश में मौसम बदला है। फिलहाल दोस्तों लू की आशंका नहीं, लेकिन दो दिन के दौरान कई जगहों पर तीखे तेवर तो कई जगहों पर उतार चढ़ाव जारी रहेगा। तो कैसा रहेगा पूरे मध्य प्रदेश का मौसम, आपके यहाँ पर बारिश हो गया नहीं और कितना तापमान आपके यहाँ पर जाने वाला है, पूरी जानकारी जानने के लिए इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए, इस चैनल को लाल वाला बटन दबाकर सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में घंटे के आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दीजिए और हमें कमेंट करके बताइए कि आप मध्य प्रदेश के कौन से जिले, गाँव या शहर में रहते हैं। तो दोस्तों मध्य प्रदेश में तापमान फिर चढ़ने लगा है। देश के तीन सबसे ज़्यादा गर्म शहरों में खजुराहो भी शामिल हुआ है। बादलों के छंटने और पड़ोसी राज्य से आ रही गर्म हवाएं पूरे मध्य प्रदेश में गर्मी बढ़ा रही है। अगले दो से तीन दिनों के दौरान तापमान बढ़ता जाएगा। छतरपुर, टीकमगढ़, दमोह, खंडवा, खरगोन में लू चलने का अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग के अनुसार पश्चिम विक्षोभ के आगे बढ़ जाने के कारण राजस्थान और गुजरात में दोस्तों गर्मी बढ़ गई और इसी गर्मी की वजह से आ रही हवाओं में मध्य प्रदेश का पारा भी उछाला है। वर्तमान में उत्तरी राजस्थान पर हवाओं के ऊपरी भाग पर एक चक्रवात एक्टिव है और छत्तीसगढ़ से लेकर कर्नाटक तक ट्रफ लाइन बनी हुई है। इन सभी कारणों की वजह से पूर्वी मध्य प्रदेश में आंशिक बादल छाए और उत्तर भारत के एक पश्चिम विक्षोभ के प्रवेश करने पर तापमान में गिरावट हो सकती है। देश के सबसे गर्म में दोस्तों जो है शहरों में खजुराहो रिकॉर्ड किया जा रहा है। तो दोस्तों पिछले 24 घंटों के दौरान मध्य प्रदेश में सबसे अधिकतम तापमान तैंतालीस पॉइंट छह डिग्री सेल्सियस खजुराहो रिकॉर्ड किया गया है और खजुराहो में दोस्तों देश के काफ़ी ज़्यादा गर्म रह के तीसरे नंबर पर आ गया है। वहीं दोस्तों मौसम विभाग के आंकड़ों की बात की जाए तो खंडवा खरगोन में तैंतालीस पॉइंट एक डिग्री सेल्सियस, दमोह नौगांव में तैंतालीस डिग्री सेल्सियस, राजगढ़ में बयालीस पॉइंट आठ, सिवनी में बयालीस पॉइंट चार, ग्वालियर में बयालीस पॉइंट तीन, सतना में बयालीस पॉइंट एक, सीधी में बयालीस डिग्री सेल्सियस। न्यूनतम तापमान की बात की जाए तो राजगढ़ की जो है रात में काफ़ी गर्म रहा, राजगढ़ में जो है छब्बीस पॉइंट पाँच के करीब तापमान रिकॉर्ड किया गया। वहीं दोस्तों होशंगाबाद रायसेन में पच्चीस पॉइंट छः रात के समय तापमान रहा, खंडवा शाजापुर में पच्चीस पॉइंट चार, भोपाल सीधी टीकमगढ़ में चौबीस पॉइंट छः, दमोह सतना में चौबीस पॉइंट पाँच, खरगोन जबलपुर में चौबीस, रतलाम में तेईस पॉइंट आठ, बैतूल में तेईस पॉइंट पाँच, गुना में तेईस पॉइंट दो के करीब तापमान रिकॉर्ड किया गया। मौसम विभाग की माने तो पिछले 24 घंटों के दौरान काफी मौसम शुष्क रहा, सभी संभागों में अधिकतम तापमान विशेष परिवर्तन नहीं हुआ है। अगले 24 घंटों में छतरपुर, टीकमगढ़, दमोह, खरगोन, खंडवा जिलों में लू चलने के हालात और दो दिन के दौरान भारी से भारी मौसम में बदलाव और उतार चढ़ाव लगातार जारी रहने की संभावना जताई जा रही है। वही दोस्तों न्यूनतम और अधिकतम तापमान में भी काफी अधिक जो है असर मध्य प्रदेश के अनेक इलाकों पर देखने को मिलेगा। और मौसम विभाग की माने तो खास करके जो है भोपाल सहित आसपास के इलाकों में काफ़ी गर्म हवाएं चलने और तेज हवाओं के साथ दोस्तों जो है कई जगहों पर लू से तो राहत मिल गई है, लेकिन दो से चार दिनों के दौरान मौसम में जो है भारी मौसम में बदलाव देखने को मिलेगा। वहीं दोस्तों आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आप कौन से जिले, गाँव या शहर में रहते हैं। और वही दोस्तों मध्य प्रदेश की बात की जाए तो जबलपुर, कटनी, भोपाल, सीधी, बड़वानी, ग्वालियर, धार, उज्जैन, हरदा, शिवपुरी, मंदसौर, शाजापुर, रायसेन, विदिशा, श्योपुर, अशोकनगर और साथ में दोस्तों सतना, गुना, खंडवा, डिंडोरी सहित आसपास के इलाकों में काफ़ी उतार चढ़ाव रहने वाला है। तो ये था आज का मौसम सिस्टम। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।